All right guys, तो अभी हो रहे हैं सुबह के 2-26 सुबह के रही हो रहे हैं Actually हम लोगे रात में बहुत ज्यादा फ्लाइट है हम लोगे फ्लाइट है अराउंड 5.45 पे तो अभी अपने लोगों ने कर ली है कैबो के एंड हम लोग बहुत ही स्पेशल जगह पर जाने वाले हैं अभी अपने वाले हैं तो अपने को पोटल रूम मिल चुका है थिस ताज महल टावल और लोगे अपने को बहुत ही बढ़ी है अब यहां से अब लोगों को जो हाबर फेसिंग है वो मिला है थोड़ा सा साइड में व्यू आएगा अपना जो तो सी है उसका और इदर कुछ पुरानी बिल्डिंग्स बनी वेगे हैं बहुत लवली यार बहुत ही बढ़ी है अब यहां पर थोड़ा सा रेस्ट करेंगे एंड देन उसके बाद में निकलेंगे तो इस ताजमहर पालेस एंड यह एंड यह एंड बीटिफुल यार यह देगो यह देगो लेलब क्या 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 है अँम सारा एक इक रेक हो क्या हुआ यह है बेकन पॉक जिकन सॉसेज जिकन फिंगर चिकन फिंगर से ल eh जोसेज़वढ शारी खाइंग होतले ट्राइढ कर देग लाँवड़ा इ Souls फा演 रहाos साबुद्धा ना खिचडी वोड़ा, रसम, काले चने की तरकारी वेजटेबल दलिया और हंजीर हल्वा यह ले ले लो ले लो बहुत ही बढ़ी है, यह वाला कपकेक अगर यहां आते हो ना तो जरूर ट्राइगाना बहुत ही बढ़ी है यह बढ़ी है, यह है ताजमहल पैलिस इसके पीछे का एरिया, बहुत ही ब्यूटिफुल बनावा यहार तो अभी हम लोग जा रहे हैं यहां से महालक्ष्मी मंतिर जो की यहां से हाजयली की दरगा जहां पर है महालक्ष्मी मंतिर में दर्शन करने के बाद में हम लोग यहां पर पीने आएं लस्थी, बहुत ही ज़्यादा गर्मी है और फिर कैसा लग रहे हैं मंबई घूम के बागी यहां पर थोड़ी बहुत स्टॉल्स हैं तो गईज अभी हम लोग सुहील महालक्ष्मी मंदिर से यहां से अम लोग जा रहे हैं आज यहां से अराउंड दोसो तीन सो मीटर का ज्यादा डिफरेंस नहीं है वैसे बढ़ बहुत ज्यादा गर्मी हैं मतलब कुछों मत बागी जब हम लोग विजिट किये तो अंदर जादा कुछ पोटर नहीं ले पाए क्योंकि अलाउड नहीं है और बेसिकली कैमरा में अमरा कुछ भी ले जाना अलाउड नहीं रहता है बट एनिवेस दर्शन तो हो गया लास्ट ताइम अगर आप लोग याद होगा तो यह वाली बिल्डिंग में यहां पर पार्किंग की दी हीरा पन्ना और देन उसके बाद में यहां से आगे जाके हम लोग विजिट करने के थे हाजी याली की दरगा अभी देखते है यह से क्राउड तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे है वैसे तो अब यहां से आ चुका है हाजी एक दरगा का रास्ता है भीड बहुत सदया और शुट्की पड़ गी अधिश्यू अधिक आपको यह है अभी आजी यह दरगा नाना करते पहुंची गए वहार से बहुत सब्सक्राइब अभी इतना नहीं है तो बट यह गंद मचाया यह यहीं चीज अच्छा नहीं लगत महारजा, महारजा महारजा, महारजा मुकदर यह किसी दिल चाल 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 जाये तो अच्छा है बदाए जित लगानी वो बदल जाए तो अच्छा है रसूल आलाह के सबके मेरे रंगला है तो अच्छा है अच्छा है तो यहां पर भी ढोल ताश चल रहा है फाइनली मतलब नसीब वो बहुत जादा बीट थी बाकी सारी जगे शाम होगी है और अभी हम लोगा प्लान है गेट वे अफ इंडिया जानेगा उदर साइड से एंटरी रहेगा तो अभी एंटरी रहेगा तो अब एंटरी करने के बाद में एक्स्प्लोर करते है दन उसके बाद में हम लोग जाएंगे मरीन ड्राइव तो यहां से होता है गेटवे ऑफ इंडिया का एंटरी और यहां पर पंडाल लग रहा है इस हुम सब्सक्राइब इस गेटवे ओफ इंडिया और हम लोगों के जो बहुत ही लवली यार अब यह अपना गेटवे ऑफ इंडिया हो चुक है कवर और यहां पर मौसम बहुत ही मस तो रखा है यहां से हम लोग जाएंगे मरीन ड्राइव एंड मरीन ड्राइव में थोड़ा घूमेंगे फोटोस यहां पर निकाली मिल जाएंगे आपको आप लोग ने यह वाला फ्लाइवर भी बहुत जागे देखा होगा यह वाला फ्लाइवर में बहुत सारी मुवीज की शूटिंग हुई है और इधर से आगे चले जाते हैं तो चौपाटी बीच पड़ जाता है अब यह मौसम बहुत सही रख है हम लोग पूरा मेरीन ड्राइव पर पूरा वॉक करके आए यहां पर अलमोस्ट एकड़ किलोमेटर का वाक है यहां से नेकलेस रोड है और उपर से व्यू अच्छा आता होगा इस कई लोग उपर रुके भी होए बट वहां पर वैसे रु क्यों मिलेगा तो अल्राइट जी तो अभी हम लोग आगे हैं चौपाटी बीच पर यहां पर खाना पीने का काफी सारा वैसे डेड़ किलोमेटर हम लोग वाक करें वट उसके बाद में जो है बारिश होन लगए तो हम लोग क्या पकड़ के आगे यहां पर एक चीज बहुत अच्छी लगी है यहां पर ना हर स्टॉल के आगे एक चटाई बिचा हुआ है वहां पर आप लोग आराम से बैठ के खा सकते हो तो हम लोग तो फिलाल एक्स्प्लोर कर रहे हैं पानी पूरी खाली है आगे देख रहे हैं कुलफी फालूदा यह कि अग्रवा देख रहे हैं यह कौन सा है यह कौन सा है यह कर दो हम लोग ने रेडी जर्वाय शाही पालूदा और बहुत सारे उप्छेन है कि अधिन भी शाही फालुदा ट्राइब करने के बाद में हम लोग आ गए हैं पाव भाजी वाली शॉप पे अब अब अपना रेडी हो रहा है दिखाता हूं जैसी आ जाता है यह आगे अपना खड़ा चीज पाव क्या है यह फटाब पाव चीज पाव चीज पाव टाड़ा तो अभी फाइनली चौपाडी 20 से हम लोग यहां पर पहुंचें हैं सी एस्टी टर्मिनस बहुत ही ब्यूटिफुल लग रहा है यहां पूरा लाइट से जगमगा रखा है लवली प्लेस यह सबसे बेस्ट टाइम है इधर आने का पूरा लाइट वाइट जल जाता है यहा सब्सक्राइबाद में यहां से निकलते हैं बैक टू होटल क्योंकि अभी बारिश धीरे धीरे शुरू हो गया तो देखो भाई मुंबई आया और यहां पर बड़े मिया में आके कुछ नौन्वेज ट्राई नहीं किया अभी यहां पर क्या है क्या क्या देखेंगे मैनू म मस्ट विजिट शॉप अभी देखते हैं इधर पर है सीख कबाप्स बिर्यानी वाला अलग है क्या है अब पूरा यहां पर कुछ ना कुछ खाने का है यह वैज है यह वैज है उदर नौन पर जाए बिर्यानी रहेगा क्या बिर्यानी कर देना ना एक लिट तो अगर खाना है और डाइन इन करना है तो इधर पर आर्टिस्ट आर्टिस्टिक टू तो दो इखर बढ़ता है तो देखो यह जो है यहां का मेन्यू तो प्राइस बहुत रीजनेवल है कि कॉलाबा एरिया जैसे देखा जाए तो काफी ज्यादा एक्स्पेंसिव है शॉप है बड़े मिया सिंस 1946 कॉलाबा अभी आ चुकी है बड़े मिया की बिर्यानी पूरी फेमस है खाके देखते हैं रिब्यूज में बताएंगे कैसा है कमेंट डाउन करके बताना अगर आपको ने खाई यह बिटो मुदकी है